हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahpuri और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। ये 18 Apr से लेकर 24 Apr तक की आपकी टैरो रीडिंग्स हैं, टैरो प्रेडिक्शंस हैं। और अगर आप personal tarot astro session book कराना चाहते हैं तो मुझे व्हाट्सएप कॉल या फिर व्हाट्सएप मैसेज करेंगे तो बेहतर रहेगा, क्योंकि देखिए नॉर्मल कॉल हो सकता है मिस हो जाए, लेकिन व्हाट्सएप पे आपको जवाब ज़रूर मिलेगा। और मेरी कॉन्टैक्ट डिटेल्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे मिल जाएंगी, इस वीडियो के एंड में भी मिल जाएंगी। इसी के साथ साथ अगर आप डेली टैरो रीडिंग में इंटरेस्टेड हैं तो आप मेरा इंस्टा पेज भी विजिट कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और दूसरी बात, इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं। Sun sign, moon sign, ascendant या फिर नाम के हिसाब से भी राशियां होती हैं, उसके अकॉर्डिंग भी आप इस रीडिंग को देख सकते हैं। और अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मैं आपको यही कहूँगी कि जिस साइन को आप अभी तक फॉलो करते आ रहे हैं या फिर जिस साइन के हिसाब से आप अभी तक अपनी रीडिंग्स को देखते आ रहे हैं, सुनते आ रहे हैं, आप उसी साइन के हिसाब से इस रीडिंग को देखें। तो चलिए जी शुरू करते हैं कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल।
चलिए कैंसेरियंस, आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं ten of cups and triumph success. और देखिए सक्सेस का कार्ड बहुत ही क्लियरली विक्ट्री की बात करता है, अचीवमेंट्स की बात करता है और कुछ ऐसा ही इन जनरल या फिर स्पेसिफिकली इस वीक आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रहता हुआ दिख रहा है। और इसी सक्सेस की वजह से एक क्लैरिटी आती हुई दिख रही है, नए आइडियाज़ आ रहे हैं और उन्हीं को ही आप इम्प्लीमेंट भी करना चाह रहे हैं। और हो सकता है कि इसी चीज़ को लेकर पीछे आपने बहुत एफर्ट किया, बहुत मेहनत करी और इस वीक सक्सेस पाके एक हैप्पीनेस, एक जॉय भी आप महसूस कर रहे हैं। देखिए टेन ऑफ कप्स का कार्ड कहीं फिर से मैं कहूँगी कंटेंटमेंट, सेटिस्फेक्शन, हैप्पीनेस की बात करता है। जो लोग आपके साथ काम करते हैं, आपके लिए काम करते हैं, उनके साथ या तो आपकी बॉन्डिंग स्ट्रांग हो रही है या फिर आप बॉन्डिंग स्ट्रांग करना चाह रहे हैं, या फिर कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि अपनी प्रोफेशनल फैमिली या पर्सनल फैमिली के साथ आप किसी चीज़ को सेलिब्रेट करना चाह रहे हैं। एक गेट टुगेदर, रीयूनियन वाली एनर्जीज भी आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रहती हुई दिख रही हैं। और देखिए मटेरियलिस्टिक टैंजिबल चीज़ों से ज़्यादा इमोशंस, फीलिंग्स, रिलेशनशिप्स पे आप ज़्यादा फोकस कर रहे हैं और जो भी आप कर रहे हैं बहुत इंजॉय करते हुए दिख रहे हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं ace of wands and firm foundation. और देखिए एस ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड कहीं नई बिगनिंग की बात करता है और कुछ ऐसा ही स्पेसिफिकली इस वीक आपके पर्सनल फ्रंट में रहता हुआ दिख रहा है। क्योंकि ये जनरल रीडिंग है तो ये नई बिगनिंग सबके लिए डिफर कर सकती है। कुछ लोगों के लिए मटेरियलिस्टिक टैंजिबल चीज़ें हो सकती हैं, कुछ लोगों के लिए लव लाइफ हो सकती है, कुछ के लिए रिलेशनशिप हो सकते हैं, कुछ के लिए कोई जगह हो सकती है।
अगेन कोई भी चीज़ हो सकती है जिसको लेकर एक नई बिगनिंग या तो आप करना चाह रहे हैं या फिर हो रही है, और बहुत एक एंथुजियाज्म, बहुत एक एक्साइटमेंट भी आप महसूस करते हुए दिख रहे हैं। कहीं काफ़ी हाई एनर्जी लेवल्स आपके इस वीक रहते हुए दिख रहे हैं। बहुत ही बोल्डली, बहुत ही करेजियसली हर चीज़ को आप डील करना चाह रहे हैं। और डीपर लेवल के लिए फर्म फाउंडेशन का कार्ड कहता है कि इसी नई बिगनिंग की वजह से या फिर अदरवाइज भी एक स्टेबिलिटी, एक सिक्योरिटी आप महसूस कर रहे हैं। जिस भी चीज़ पे फोकस है उसी से ही रिलेटेड कहीं इस वीक आपको ऐसा लग सकता है कि भाई आपकी फाउंडेशन और मजबूत हो गई है, कहीं you know आपका बेस और स्ट्रांग हो गया है। अगेन देखिए थोड़ा थोड़ा सबके लिए डिफर करेगा। कुछ लोगों के लिए रिलेशनशिप हो सकता है, कुछ के लिए लव लाइफ हो सकती है, कुछ लोगों के लिए जगह हो सकती है, कोई भी चीज़ हो सकती है जिसको लेकर बहुत एक you know stability, security आप महसूस कर रहे हैं। बेस आपका स्ट्रांग हो रहा है, फाउंडेशन बहुत स्ट्रांग होती हुई दिख रही है। एंड गाइडेंस से आप लोगों के लिए शाइन का कार्ड है। और देखिए ये कार्ड कहता है कि जो भी अच्छा इस वीक हो रहा है उसको आप और ज़्यादा इंजॉय करें, क्योंकि देखिए कितनी बारी होता है एक्सटर्नली चीज़ें सब अच्छी हो रही होती हैं, लेकिन अगर हमारा स्टेट ऑफ माइंड उतना अच्छा नहीं होता तो उन चीज़ों को हम इंजॉय नहीं कर पाते हैं। और जब हमारा स्टेट ऑफ माइंड अच्छा होता है तो एक्सटर्नली कुछ उन्नीस इक्कीस भी चल रहा हो, हम इतना इफेक्ट नहीं होते हैं। तो यहाँ पे शाइन का कार्ड बहुत ही क्लियरली कहता है कि हर चीज़ में आप अपने आप को इन्वॉल्व करें, पार्टिसिपेट करें और फुल्ली उसको एंजॉय भी करें। और देखिए ओवरऑल सारे ही कार्ड्स बहुत ही पॉजिटिव हैं, तो ये वीक कैंसेरियंस आप लोगों के लिए काफ़ी अच्छा जाता हुआ दिख रहा है। एंड Astrology से आप लोगों के लिए यूरेनस का कार्ड है और इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ ब्लू आप लोगों के लिए इस वीक लकी रह सकते हैं। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा सैटरडे। तो ये था कैंसेरियंस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।